Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ आलता डिज़ाइन, जो कि शादियों में अक्सर दूल्हे को लगाया जाता है। और ये जो डिज़ाइन है वो चिरई डिज़ाइन है। यहाँ का यूपी का पारंपरिक आलता डिज़ाइन है ये चिरई डिज़ाइन, जो कि एक दूल्हे के पैर में लगा हुआ है। इनका तिलक था और तिलक के दिन इनको ये वाला आलता डिज़ाइन लगा है। तो यहाँ जो नाउन होती है वो इनको आलता लगाई है, तो वो मैं आपको डिज़ाइन लगाते हुए दिखाऊंगी। तो अगर मेरे चैनल पर आप नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि मेरा नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंच सके सबसे पहले और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख सके। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। कमेंट करके बताइएगा आपको ये वाली डिज़ाइन कैसी लगी। वैसे तो ये डिज़ाइन मैंने नहीं लगाई है, बट फिर भी मैं ये डिज़ाइन आप लोग के सामने लेकर आई हूँ ताकि आप लोग कुछ सीखने मिल सके। तो यहाँ यूपी में मैं एक शादी में गई थी, हमारे जान पहचान की शादी थी, तो तिलक पे मैं गई थी और ये तिलक के दिन का है और ये दूल्हा है जिनका कि तिलक होने वाला है अभी कुछ देर बाद। तो सबसे पहले इनका जहाँ तिलक होना था बैठ के वहीं पे देखिए नाउन है जो कि इनका पैर रंग रही है और ये डिज़ाइन है चिरई डिज़ाइन। तो चिरई डिज़ाइन तो मैं अपने पैरों में लगवा कर आपको दिखाई थी, एक आंटी थी जिससे मैं लगवा कर आपको दिखाई हूँ अपने पैरों में, लेकिन वो लेडीज़ का था और ये जेंट्स का था। उस जो लेडीज़ वाला था उसमें महीन डिज़ाइन लगता है, बट ये जेंट्स का है तो थोड़ा सा बड़ा बड़ा है ये, मतलब इसमें जो साइज़ है वो थोड़ा आपको बड़ा मिलेगा। तो देखिए ये किस तरह से आलता लगा रही हैं। और आलता लगाने का यहाँ देखिए चावल रखा हुआ है, साथ में नेक भी दिया जा रहा है, यानी कि नज़र उतार के दूल्हा को परिच के, और कुछ लोग पैसे भी रखते जा रहे थे। और ये यहाँ का पाउडर वाला आलता है, मतलब पाउडर को पानी में मिक्स करके और इस तरह से घोल लिया जाता है। रेड कलर का आलता और साथ ही साथ उसमें येलो कलर का आलता भी मिक्स होता है और जो कि ऑरेंज शेड देता है, थोड़ा सा रेड ऑरेंज शेड। तो ये वाली इनको आलता लगाई जा रही है। तो देखिए ये है नाउन जो आलता लगा रहे हैं। तो आ, मैं जब गई थी इनके घर तिलक में, तो जब आलता लगना <laughs> शुरू हुआ था तभी इत्तेफाक से मैं पहुंच गई। तो पहुंच गई तो मैं ये वाली वीडियो बना ली, सोची कि शायद मेरे सब्सक्राइबर को कुछ लोगों को पसंद आए या फिर लोग जानना चाहते हैं कि दूल्हे लोग क्या यूज़ करते हैं, क्योंकि बहुत लोगों को पता नहीं होता है कि दूल्हे लोग को आलता लगता है नहीं लगता है, मेहंदी लगाई जाती है या नहीं लगाई जाती है। तो लड़कियों का तो बहुत सारा वीडियो आपको मिलेगा, लेकिन लड़कों का उतना ज़्यादा नहीं मिलता है। तो इसलिए मैं ये वाली डिज़ाइन आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोग देख लीजिए कि यूपी में लड़की को किस तरह से आलता लगाया जाता है और ये पारंपरिक आलता डिज़ाइन है। मतलब सदियों से चली आ रही है यहाँ पे ये डिज़ाइन। और अक्सर मैं सुनते आ रही हूँ कि दूल्हा और दुल्हन को ये वाली जो डिज़ाइन है मतलब ये डिज़ाइन लड़की को भी लगाई जाती है, लड़की को भी लगाया जाता है, दूल्हा और दुल्हन को। यहाँ तक कि शादी विवाह में जितने भी लोग आते हैं, उन लोग को भी यही डिज़ाइन लगाया जाता है। तो ये वाले डिज़ाइन मैं और भी आपको दिखाऊँगी दो लोगों के पैरों में लगाते हुए। इन्होंने ही लगाया है, जिस दिन शादी थी तो वो वाली आलता की वीडियो भी मैं लेकर आऊँगी किसी दिन। तो अभी आप यही देख लो। और ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, <laughs> क्योंकि आप समझ सकते हो कि किसी और का पैर में था और बहुत मुश्किल से ये वीडियो भी मैंने शूट करी है, क्योंकि मैं थी और मेरी बच्ची भी थी तो उसको भी देखना था और मैं वीडियो भी थोड़ी थोड़ी बीच बीच में बना ले रही थी। और थोड़ा सा मैं अपोजिट बैठ गई थी, जिसकी वजह से शायद इधर से आपको उतना पता नहीं चल रहा होगा, उधर का डिज़ाइन मैं नहीं करने पाई। तो वो बस लगा रही थी और मैं वहीं पे बैठ के बगल में वीडियो बना रही थी। तो ये इनका देख सकते हैं कि तिलक का मतलब कलश रखा हुआ है, सारा चीज़ रखा हुआ है और तिलक में जो ये ड्रेस पहनना था वो ड्रेस वगैरह पहन के बैठे हुए थे और बस आलता लगना था, उसके बाद तिलक के लिए सारी तैयारियाँ शुरू हो जानी थी। तो उसके पहले इनको पैर भरा जा रहा है। यूपी में इसको मतलब पैर भरना भी बोलते हैं। तो देखिए जब इनके पैरों में आलता लग रहा था तो इनकी मम्मी जो है वो अपने साड़ी के पल्लू से इनका सर ढके हुए थी और इनका पैर रंगा रहा था और सभी लोग कोई दस, कोई बीस, कोई पचास दूल्हे को परीच के और यहाँ पैसा रख रहे थे। और ये जो पैसा है वो जो नाउन पैर रंग रही है उनको ये जाता, यानी उनको ये मिल रहा था पैर रंगने का खुशी में नेग है ये। तो यही इनको मिल रहा था, चाहे जितना हो चावल के साथ। और ये पैर रंग रही थी, बहुत ही जल्दी इन्होंने रंग भी लिया क्योंकि ये नाउन है और इन लोगों को आदत हो जाती है जल्दी जल्दी लगाने की, तो इन्होंने बहुत ही जल्दी लगा दिया। तो देखिए मैं फ़र्स्ट टाइम वीडियो लेकर आई हूँ किसी आ, पुरुष के पैरों में, मतलब कोई बड़े से लड़के के पैर में आलता लगाते हुए। अभी तक मेरे चैनल पे नहीं थी इस टाइप की वीडियो, बट आप लोगों के लिए मैं लेकर आई हूँ। आप लोग बताइएगा कि आप लोग को ये वाली वीडियो कैसी लगी। तो आप लोग और भी बताना कि आप लोग किस टाइप की वीडियो देखना चाहते हो। आगे मैं इनकी एक और वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करूँगी, वो है मेहंदी डिज़ाइन, और इनको मेहंदी भी मैं लगाई थी इनकी शादी में, तो मुझे नेक भी मिला था, तो वो भी मैं आपको बताऊँगी आने वाले वीडियोस में, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले आप आलता ही देख लो और इसके बाद मैं अपलोड करूँगी बीच में इनको मैं मेहंदी लगाई थी और मेहंदी में मुझे कितना पैसा मिला था तो <laughs> वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और वहाँ पे मैंने बहुत लोगों की मेहंदी भी लगाई थी। तो ये तो तिलक का दिन है, तो आ, हमारे घर के बगल में ही इनका घर है, तो हम लोग गए थे सब लोग और इनका तिलक एंजॉय किए। इनका <laughs> वीडियो भी बन गया और एक वीडियो भी मेरा हो गया। तो देखिए ये अपना चावल ले गई हैं अपना पैसा कलेक्ट करने, और ये देखिए रखे हुए हैं आलता लगाने के लिए वो जिससे डिज़ाइन बनता है। मैं बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो तो नहीं ले पाई हूँ इनका पैर का, बट इतना ही ले पाई हूँ। तो आप लोग बताइए आप लोग को ये डिज़ाइन कैसा लगा। पूरा भरा भरा सा पैर लग रहा है, <laughs> बहुत सुंदर लग रहा था। मतलब पहली बार मैं किसी जेंट्स के पैरों में इतना भरा हुआ आलता देखी थी। तो ये देखिए ये है तिलक के लिए Dulhe का गेटअप। और video aapko कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। Thank you.